दोस्तों आज मैं आपको कुछ strategy बताऊंगा। strategy जो होगी वो होगी कैसे लॉस रिकवरी की जाए। देखो लॉसेस को रिकवर करना बहुत ज़रूरी है और आज मैं आपको लाइव एक अकाउंट भी दिखाऊंगा जो कि मेरे पास एक प्रोजेक्ट की तरह की, भाई ये प्रोजेक्ट है, इसको कंप्लीट करना है। कंप्लीट क्या करना है, उसको माइनस से प्लस में खड़ा करना है। मैं आज आपको साइकोलॉजिकल गेम प्लस किस तरीके से हम लोग अपने लॉसेस को प्रॉफिट में चेंज कर सकते हैं, थोड़ा सा समय लग सकता है बट समय लगना ज़रूरी है। आइए समझाता हूँ कैसे। सबसे पहली बात आ जाती है, लाइक मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ये बेसिकली कुछ वो अकाउंट्स हैं जो कंटिन्यू चल रहे हैं। मैं बहुत ही लाइक कह सकते हो लिमिटेड नंबर ऑफ अकाउंट्स को लाइक यहाँ पे लॉग इन किया हुआ है। यहाँ पे आप देखोगे ये अकाउंट है कंटिन्यू, प्रॉफिट आने के बाद भी मैं यहाँ पे टिका हुआ हूँ, अपने में प्रॉफिट बुक हो चुका है एक कल अकाउंट जो दिखाया था, बट फिर भी और अकाउंट्स हैं कुछ अकाउंट्स। अब यहाँ पे ये एक अकाउंट है जो कि क्लाइंट की परमिशन के साथ में मैं यहाँ पे शो कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा मोटिवेशनल हो सकता है उन लोगों के लिए जो बेचारे लॉसेज में है कि किस तरीके से नेगेटिव को पॉजिटिव में चेंज किया जा सकता है। आप खुद ब खुद इसको देख सकते हो। बाकी जो और अकाउंट्स है, जैसे देखा जाए यहाँ पर, यहाँ पे 73 कल का आप देखोगे कुछ और था, आज बढ़ चुका है। यहाँ पे अप्रॉक्स वन लाख रुपीस का प्रॉफिट आना चाहिए। Then उसके बाद बात करें तो आप यहाँ पे देखोगे कंटिन्यूटी के साथ में ग्रीन पॉजिटिविटी, लाइक यहाँ पे 29,000 का प्रॉफिट बुक, कोई दिक्कत नहीं है, लोगों के महीने की सैलरी है। और ये कोई करोड़ों का अकाउंट नहीं है, ये 5 लाख का अकाउंट है जिसमें 30,000 विद इन लाइक कुछ दिनों के अंदर क्रिएट हुए, बात खत्म। आप कहोगे ये क्या है, ये काउंटर ट्रेड के अंदर ट्रेड फंसी है, बट इसको इजीली निकाला जा सकता है, कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। इसी तरीके से काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, लाइक कंटिन्यू चलते रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेन अकाउंट जिसकी मैंने आज परमिशन ली है ना क्लाइंट से कि सर मैं ये चीज़ दिखाना चाहता हूँ, दिखाने का रीज़न पता है क्या है, ताकि क्लाइंट को सामने वाले को पता रहे, लाइक जो भी आप देख रहे हो कि माइनस से प्लस में आना कितना इंपॉर्टेंट है। मैं आपको हमेशा बोलता रहता हूँ कि आपको एक strategy यूज करनी है वेट करने की। ये देख रहे हो आप सारे के सारे लाइक सारे के सारे पॉजिटिव, ये तो छोड़ दो, ये तो कुछ नहीं है, सारे के सारे जो ट्रेड्स हैं वो पॉजिटिव पड़े हुए हैं। क्यों पड़े हुए हैं, रीजन है उसके पीछे। अभी आप देखोगे 79,000 प्लस हो चुका है ये अकाउंट, एंड एक बार और इसके अंदर मैंने 43,000 के आसपास 43,500 प्लस किया है। सो, अभी की बात करें तो अकाउंट की वैल्यू अप्रोक्स कह सकते हो 1,20,000 के आसपास इजीली यहाँ पे ग्रीन पॉजिटिव आया। उसके साथ में यहाँ पे कुछ नेगेटिव था, मैं बताना चाहूंगा। ये अकाउंट बेसिकली लाइक ये क्लाइंट है, इनका मेरे पास मैसेज आया था, ये मेरा अकाउंट नहीं है पहली चीज़। इनका प्रोजेक्ट ये था कि ये 1.5 लाख रुपीस के लॉस में थे और ये ट्रेड इन्होंने ही डाली थी, मेरी तरफ से कोई ट्रेड नहीं डाली गई है। मैं केवल यहाँ पे जो काम कर रहा हूँ बड़ी सेफ्टी के साथ काम कर रहा हूँ ताकि क्लाइंट ऑलरेडी लॉस में है उसको रिकवर किया जा सके। ये रिकवरी वाला अकाउंट बोल सकते हो। मैं क्यों बता रहा हूँ, रीजन है उसके पीछे, ताकि आप समझ पाओ कि किस तरीके से एक नेगेटिव अकाउंट पॉजिटिव आ जाता है। यहाँ पर मैंने इसको ऑलरेडी खोला है क्योंकि अगर मैं यहाँ से खोलूंगा ना सारी जीमेल वगैरह जाती है सर की, यहाँ से जीमेल वगैरह जाती है, मैंने यहाँ पे खोल के रखा हुआ है, ठीक है। इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ, देखो आपको दिखाता हूँ। क्लाइंट ने करेंसी के अंदर काम करने की कोशिश की है, ठीक, बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हम जाते हैं, करेंसी पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं कि भाई देख लेते हैं पीछे से कितना किया हुआ है, ये लीजिए ये पकड़ा हमने यहाँ पे और यहाँ से इसको ऐड किया। यहाँ पे आप नोटिस करोगे तो यहाँ पर टोटल ना यहाँ पे 1.8 लाख रुपीस के आसपास का लॉसेस कंटिन्यू था। किस दिन तक की बात करें, यहाँ पर ये अकाउंट यहाँ पर 14 तारीख को कह सकते हो मेरे पास काउंट हुआ कि सर यहाँ पे प्रॉब्लम हो गई है, 1.5 लाख रुपीस माइनस में खड़े हुए हैं और पैनिक कंडीशन में, बहुत ज़्यादा पैनिक कंडीशन में क्लाइंट आ गए थे। यहाँ पे मैं क्लाइंट का ना तो नाम यूज़ कर रहा हूँ, ना ही उनकी कोई डिटेल यूज़ कर रहा हूँ। क्लाइंट ने परमिशन दी है कि मेरी गलती जो थी वो सबको बताई जाए ताकि लाइक ये पॉजिटिव रिजल्ट सामने जब दिखाई देना क्लाइंट के तो पता लगे कि कितना ज्यादा कीमती हो जाता है जब हमें लॉस होता है और पैनिक कंडीशन में इंसान कैसे फंस जाता है। इसमें कुछ भी बुरा या अच्छा मानने की बात नहीं है, क्लाइंट खुद इस वीडियो को देखेंगे, ठीक है। सो सर समझ सकते हैं, उनकी परमिशन के साथ ही मैं बातें बता रहा हूं ताकि सामने वाले क्लाइंट को जो भी आप यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हो आपको पता लगे कि छोटे छोटे प्रॉफिट गेन करना और बड़े बड़े लॉसेस गेन करना ये क्या डिफरेंस है, इसके पीछे की साइकोलॉजी क्या है, वो समझाने की मैं यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ। आप यहाँ पे नोटिस करोगे मेरे भाई, सो दिक्कत पता है कहाँ पे आ रही है? दिक्कत ये आ रही है क्लाइंट छोटे छोटे प्रॉफिट ले रहा था, देख रहे हो आठ सौ पचास रुपए का प्रॉफिट लिया, चलो जी कोई बात नहीं, आठ सौ पचास रुपए पे कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे लिया कोई दिक्कत की बात नहीं, यहाँ पे भी कुछ नहीं था। देखो जो मैं डेट चूज कर रहा हूँ ना वहां पे देखना, यहाँ पे देखो यहाँ पे क्या हुआ, टू थाउजेंड से टेन थाउजेंड लॉस आ गया, कोई दिक्कत की बात नहीं। अब यहाँ पे आगे देखो आप सेवनटीन थाउजेंड का प्रॉफिट, इसी के साथ में मैं फोर्टी एट थाउजेंड का लॉस। आई वाज शॉक्ड कि यार तुम प्रॉफिट तो कमा रहे हो छोटे छोटे। मैंने ये चीज अब नोटिस की कि भाई क्या चीज चल रही है। यहाँ पे आप देखो टेन थाउजेंड, तो यहाँ तक आते आते एटी फोर्टी एट थाउजेंड का लॉस जो था ना, ये टोटल वन पॉइंट फाइव लाख में चेंज हो चुका था विद इन टू और थ्री डेज। लाइक अच्छी वाली मूवमेंट आई और क्लाइंट बेचारा जो नया है, लाइक जिसको नहीं नहीं नॉलेज नहीं होती, किसी को नहीं होती, मुझे कोई कहने लगा भाई चलो डॉक्टर के लाइक मुझे ऑपरेशन करना है, मुझसे नहीं होगा, ठीक है। मुझे कोई कहने लगा चलो प्लेन उड़ाओ, मुझसे नहीं होगा। नॉलेज धीमे धीमे गेन होती है। अब क्लाइंट ये चीज़ समझ नहीं पा रहे थे कि छोटे छोटे प्रॉफिट तो गेन कर रहे हैं, बड़े बड़े लॉसेज ले पा रहे हैं। अब देखो 1.5 लाख रुपीस, अब यहाँ पर क्लाइंट आके पैनिक कंडीशन में आ गए। रीजन है उसके पीछे यार इतना बड़ा लॉस दिखेगा, अप्रोक्स कह सकते हो टेन लाख रुपीस का ये फंड है, तो टेन लाख पे फिफ्टीन परसेंट माइनस हो चुका है विदाउट एनी रीजन, लाइक कुछ ही दिनों के अंदर। लाइक देख रहे हो यहाँ से यहाँ तक चक्कर मारते ही काम हो चुका है। अब क्या है, अब यहाँ पे मेन चीज चालू होती है, लाइक प्रोजेक्ट की तरह अगर मैं इसको बात करूं कि कैसे इसको ग्रीन करना है, तो ये आपके सामने सिंपल सा एग्जांपल है। कैसे यहाँ पर यहाँ तक मेरे पास अकाउंट था कि भाई चौदह तारीख को मेरे पास आते हैं, पंद्रह तारीख को मैंने देखा कि कुछ गलतियां हैं अकाउंट के अंदर, बहुत सारी गलतियां, बहुत सारी गलतियां क्या थी आपको दिखाता हूं। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मैंने दो चीज की। पहली चीज तो जो एक्स्ट्रा जो ट्रेड्स थी, जो फालतू की ट्रेड्स थी ना, जो ली गई थी विदाउट एनी लॉजिक ली गई थी, उन ट्रेड्स को एग्जिट किया और देखो सारे के सारे लॉसेस, कितने ज्यादा लॉसेस बुक करने पड़े उस पर्टिकुलर टाइम के अंदर। इसी तरीके से लाइक अगर बात करें यहाँ पर अगले दिन सोलह तारीख को, सोलह तारीख को ये ट्रेड निकाली गई और फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज का टोटल प्रॉफिट निकाला गया और वहां पर लॉसेज जो पी के अंदर लॉसेज इन्होंने कर रखे थे बहुत बड़ी बड़ी क्वांटिटी में सेलिंग की हुई थी, आप देख रहे हो लाइक विदाउट एनी पोजीशन। देखो मैं फिर बोलता हूँ, क्लाइंट की परमिशन है, जो भी मैं बातें कर रहा हूँ ये केवल एजुकेशनल पर्पज से है और क्लाइंट इस बात को समझते हैं। कोई ये ना कहे कि भाई किसी का अकाउंट है तुम ऐसा बोल रहे हो। उन्होंने खुद ही बोला कि उनकी जो गलती है उनसे दूसरा इंसान कोई सीख पाए, और ये बहुत ही पॉजिटिव बात है। ये बात ध्यान रखना, कोई बताना पसंद नहीं करता, सब लोग अपना यार पॉजिटिव पॉजिटिव बताना पसंद करते हैं, नेगेटिव नहीं बताते। ये नेगेटिव मैं यहाँ पे क्यों बता रहा हूं, ताकि आप लोग जो नेगेटिव वाले हो ना यार, समझो कि गलतियां कहां पर हो रही है। मैं फिर बोलता हूं, 80% साइकोलॉजी होती है, 20% ट्रेडिंग strategy होती है। कमाने वाले लोग छोटी सी एक लाइन पर भी पैसा कमा जाते हैं और ना कमाने वालों के लिए पूरी टीम बैठी रहती है, तब भी पैसा नहीं कमा पाते हैं। अब आप देख लो गलतियां कहां हो रही है। ये ट्रेड डाली गई, ये मैंने डाली थी, टोटल कह सकते हो अच्छे खासे लॉट्स थे, अपॉर्चुनिटी थी, बहुत इजीली यहाँ पे 43,000, 44,000 निकल गए। चलो जी, ये ट्रेड्स मैंने उसी दिन बंद की सारी की सारी, लाइक ये सारी की सारी ट्रेड जो थी एक्स्ट्रा ट्रेड्स जिनके अंदर कह सकते हो नेगेटिव जाने की बहुत हाई प्रोबेबिलिटी, ये ट्रेड कंटिन्यू थी, ये वाली ट्रेड जो थी ये एक्स्ट्रा बंद की गई। चलो जी, नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, नेक्स्ट स्टेप के अंदर आप देखोगे यहां से हटने के बाद में देन यहाँ पे एक छोटा सा और प्रॉफिट होता है, जिसमें छोटा सा प्रॉफिट लेके निकला जाता है 1,65,000 तक के, और ये सारी ट्रेड जो थी फालतू की बंद हो चुकी है। अभी की कंडीशन अब क्या होगी, अब यहाँ पे आप देखोगे ये टोटल एक 12,500 का लॉस फिर से यहाँ पे बुक किया गया और अभी लॉस रिकवर होते होते 140 पे अगेन आया। और उसके बाद में अभी की बात करें, अब कंडीशन बात करें तो अभी कोई भी ट्रेड एक्स्ट्रा इसमें डाली नहीं गई है, कुछ दिनों से ट्रेड बिल्कुल न्यूट्रल काम कर रहा है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, शांति से काम हो रहा है। 78,000 यहाँ पे प्लस आ चुका है। अब अगर देखा जाए तो एक्चुअल में अभी क्लाइंट के अकाउंट में लॉस पता है कितना है इनके में, ये फिर कहता हूँ मैंने ट्रेड नहीं डाली है, ये पहले से ट्रेड की है इन्होंने और मैं केवल यहाँ पे इसको रिकवर कर रहा हूँ, एक प्रोजेक्ट की तरह वर्क कर रहा हूँ ताकि क्लाइंट रिकवर कर पाए। मेरा तो काम है देखो, और मुझे वो चीज ईजी पता है कि क्लाइंट गड़बड़ कहाँ पे कर रहा है, बस इसी कारण मैं शांत बैठ जाता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे 1.4 लाख रुपीज, सॉरी 1.4 लाख मीन्स इतना यहाँ पे लॉस था। अभी की बात करें रिकवरी कितनी हो चुकी है इसके अंदर, 78,000 की बात करें, ये वाली जो ट्रेड्स हैं ये पॉजिटिव ही आने वाली हैं और पॉजिटिव आएंगी। यहाँ से हम लोगों को टोटल कह सकते हो यहाँ पे 26,000 मिलने वाले हैं इस वाली ट्रेड के अंदर, 50 लॉट में जो है ना यहाँ पे, यहाँ पे मिलने वाले हैं 26,000 और ये मिलेंगे, मैं शर्त लगा के बोल सकता हूँ क्योंकि सही जगह पर ये ट्रेड पकड़ी गई है। दूसरी चीज यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर भी इंफो के अंदर देखोगे तो यहाँ पे लाइक 2200, चलो कोई दिक्कत नहीं है। मेन चीज अगस्त एंड ये 150 लॉट है, इजीली यहाँ पर प्रॉफिट बुक करने की बात की जाए तो अभी की बात करें तो मैं अगर इसको भी हटा देता हूँ ना इन दोनों को, तो भी 72,000 रुपीज के आसपास का कह सकते हो यहाँ पे टोटली रिकवरी हो चुकी है। तो टोटल अभी ये अकाउंट 76,000 के लॉस में है और 100 लॉट के अंदर मैं आपको एक और बात बताता हूँ क्या गलती हुई। लाइक क्लाइंट को मैं बताना चाहूंगा, क्लाइंट के अकाउंट में फंड था और ये इजीली कोई मैनेज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, ठीक। यहाँ पर क्या था, मैंने यहाँ पे टोटल 250 लॉट के अंदर मार्केट जब बिल्कुल बॉटम पे खड़ी थी ना, वहां पे मैंने एंट्री भी की थी। मैंने सर को बोला सर 250 लॉट से कोई इशू तो नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं, बट क्लाइंट पैनिक में आ जाते हैं, वो सच है। 250 लॉट का मतलब समझ रहे हो, अच्छा खासा प्रॉफिट लॉस होता है, नो प्रॉब्लम। बट अगर आपको लेवल्स पता है ना कि एंटर कहाँ हुए हैं, एग्जिट कहाँ होना है, काउंटर ट्रेड कहाँ एक्टिवेट करनी है, देन काफी इजी हो जाता है, कोई प्रॉब्लम की बात यहाँ पे निकल के नहीं आती। 250 लॉट में अगर मैं रुका रहता, मैंने क्या किया जानबूझ के, सर ने बोला मैं पैनिक में हूँ भाई, मुझे थोड़ा कम कर दो, मुझे डर लगता है। सच है ये, देखो डर लगता ही लगता है, साइकोलॉजिकल गेम है वो, मुझे तो पता है मैं क्या कर रहा हूँ, बट क्लाइंट बेचारा उस समय पैनिक कंडीशन में ऑलरेडी होगा ना, जिसका सोचो 10 लाख में से 1,40,000 बेचारों का जा चुका है, 1,50,000 जा चुका है, तो 100 लॉट क्लाइंट ने वहां पे एग्जिट कराए। अगर 100 लॉट और ऐड होते ना इसके अंदर, तो आप समझ सकते हो एक ठीक ठाक और प्रॉफिट यहाँ पे 1 लाख प्लस करके इसको रिकवरी बहुत ईजिली की जा सकती थी। और ये विद इन लाइक कह सकते हो कोई बहुत ज्यादा समय नहीं हो गया है। ये रिकवरी की बात करें 14 तारीख से लेकर, और आज मैं जो वीडियो क्रिएट कर रहा हूं अभी पूरा महीना भी नहीं हुआ है, अभी 7 तारीख है, ठीक है। सो इजी वे में काम करने से ज्यादा प्रॉफिट बनता है और वो आपके सामने है, ठीक है। अदरवाइज क्या होता क्लाइंट को, अभी देखो पैनिक कंडीशन में क्लाइंट अगर आ जाते हैं, उस कंडीशन में बेचारा क्लाइंट क्या करेगा, क्लाइंट कहेगा भाई मुझसे ना हो पाएगा, मेरे बस की बात ना है। जबकि उनको काम करने का तरीका, असली गेम देखो फिर से बात आती है, आपको शांत रहकर काम करना है, आपको पता होना चाहिए क्या कर रहा हूं। आप एक चीज नोटिस करोगे, यहां पर केवल और केवल मैं यूएसडी आईएनआर में ही ट्रेड डाली, रीजन है उसके पीछे, जब हमें पता है यार हम इस चीज में अच्छे हैं, इस चीज में हम काम कर सकते हैं, हमारी strategy इसमें वर्क करती है, तो आप दूसरी जगह जाओगे तो पोपट बनना आपका तय है, ये बात ध्यान रखो। और एक चीज और मैंने कमेंट पढ़ा था, पोपट का मतलब होता है मजाकिया टर्म में पागल बन जाना कि भाई काम करते हुए, ठीक है। इसी तरीके से मजाक मजाक में मेरे भाई मैं बोलता हूँ, जो अमीर लोग होते हैं उनको मोटी पार्टी बोलता हूँ। एक बार की बात ऐसी भी है, क्लाइंट का फोन आता है, मैंने पूछा जी कौन बात कर रहा है, तुरंत वहां से कहता है मैं मोटी पार्टी बात कर रहा हूं। समझ रहे हो, ये चीज मजाक में होती है, इसको सीरियसली मत लिया करो, सीरियस लेने की चीजें हैं ये जो मैं बता रहा हूं आपको कि साइकोलॉजी कितनी इंपॉर्टेंट हो जाती है। देख रहे हो अभी 70,000 प्लस चल रहा है, अरे भाई मैं यहाँ पे 1 लाख 2 लाख का नुकसान तो देखने को तैयार हूं, प्रॉफिट कौन सा मेरा पड़ोसी देखेगा, वो भी तो मुझे देखना चाहिए ना। अब ये प्रॉब्लम है, छोटे छोटे प्रॉफिट आप लेते रहते हो, बड़े प्रॉफिट्स को आप छोड़ देते हो, पैनिक कंडीशन में आ जाते हो, यार ये सारी चीजों के कारण ही नुकसान होता है। और ये अकाउंट इजीली मैं कहता हूं इस महीने में खत्म होते होते ये प्लस में चलना चालू हो जाएगा, ये बात ध्यान रखना। और क्लाइंट बेचारा करेंसी मार्केट में काम कर रहा है, मैं एग्री कर रहा हूं मेरे भाई, बट रूल फॉलो ना करना वो सबसे बड़ी कह सकते हो प्रॉब्लम सामने निकल कर आती है। अब रूल क्या था, मैं हमेशा देखो ये मैं सबको बताता हूं, मेरा काम क्या है, सिंपल सी चीज है, जो चीज मैं कर रहा हूं वही चीज मैं यहाँ पे दिखा रहा हूं, कॉमन सी चीज है भाई, सेफ्टी के साथ काम करना है मेरी सबसे पहली प्रायोरिटी सेफ्टी। इसके पीछे का कारण पता है क्या है, अगर मुझे बड़े-बड़े लॉसेस होंगे देन मेरा कॉन्फिडेंस ब्रेक होगा, और कॉन्फिडेंस ब्रेक होगा तो हम जो चीज कर रहे हैं ना वो कर ही नहीं पाएंगे, क्योंकि चैन की नींद बहुत ज्यादा जरूरी है। लोग ऐसे हैं भाई मेरे, काम ऐसा करते हैं, सुबह निकलते हैं और रात को 10 बजे आते हैं बेचारे, इतने ज्यादा कह सकते हो प्रेशर में काम कर रहे होते हैं। बट अगर आप अपनी सेफ्टी पर ज्यादा ध्यान दो कि भाई मेरे पास टेन लाख का फंड है और मैं महीने के पचास हजार या सत्तर हजार रुपए निकाल लेता हूं ना, मैं बताना चाहूंगा मेरे भाई आंखें खोलो, बैंक आपको जो होता है साल भर में यार सेवन परसेंट देता है, ठीक, साल भर की बात है, पर ईयर की बातें हो रही है, ठीक। मैं यहाँ पे फिर बोलता हूँ, मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूँ कि तुम मेरी बातें सुनकर ये चीज़ करो, मैं केवल एक आइडिया शेयर कर रहा हूँ। आप इस आइडिया को अपने सीए से बातें करो कि भाई क्या सच में ऐसा होता है, बैंक कितना परसेंट देता है, सेवन परसेंट। आपको पता होना चाहिए बैंक जितना देता है एट परसेंट का यार इन्फ्लेशन होता है। इन्फ्लेशन बोलता है महंगाई दर, जो चीज़ आज सौ रुपए की है ना वो एक साल बाद यार एक सौ आठ रुपए की हो जाती है। और आप खुद सोचो, आपने एक चीज प्रोडक्ट खरीदी आज और एक साल बाद एक सौ आठ की हो गई, आपको खुश हो रहे हो कि मेरा पैसा ग्रो कर गया, मुझको सेवन परसेंट का रिटर्न मिल गया, बट एक्चुअल में जो असली गेम हुआ ना वो आपको दिखाई नहीं देता, जो हिडन रहता है। यही चीजें यहाँ पे मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। सेफ्टी फर्स्ट। अगर आप इजिली वन लाख रुपीज के फंड पे फाइव थाउजेंड रुपीज भी निकाल लेते हो मेरे भाई, तुमको अपनी पीठ थपथपानी चाहिए। ये चीज दिमाग में बिठा लीजिए। लोग आपको दिखाते हैं ना बीस परसेंट का रिटर्न, पचास परसेंट का रिटर्न, ऐसा कुछ नहीं होता मेरे भाई। पांच परसेंट से लेकर सेवन परसेंट का रिटर्न निकलता है बस। अब आपका फंड एक लाख रुपए है तो हिसाब लगा लो, दस लाख रुपए है तो हिसाब लगा लो, एक करोड़ है तो हिसाब लगा लो, पांच करोड़ है तो हिसाब लगा लो, और इतना बन जाता है। ये चीज मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि अभी की कंडीशन में मेरे पास में पीएनबी, एसबीआई, एचडीएफसी, समझ रहे हो, इन बैंकों के, काफी सारे बैंकों के कह सकते हो लाइक बैंक मैनेजर तक हैं, वहां पे काम करने वाले एम्प्लॉय तक हैं, उनकी साइकोलॉजी जब मैंने देखी ना तो मुझे पता लगता है कि ये चल क्या रहा है गेम, समझ रहे हो। वो लोग खुद कहते हैं कि हमारे पैसे पे कोई और गेम प्ले कर जाता है और हम लोगों को थोड़ा सा ब्याज दे देते हैं और हम खुश हो जाते हैं। ये रियलिटी है, बहुत ही डार्क रियलिटी है। आप लोग पैसा कमाने के लिए तो मेहनत करते हो कि पैसा कमाना सीखना है, ठीक, बट पैसे से काम करवाने पे कि पैसा पैसा कमा कर लाए, मतलब आप यहां वाली नॉलेज पे तो गेन करना पसंद करते हो, बट ये वाली नॉलेज मनी से मनी कैसे अर्न करनी है। देखो मैं कोई यहाँ पे पीएचडी होल्डर तो हूं नहीं, ठीक है, मैं यहाँ पे बेसिक चीजें बात करने की कोशिश करूंगा जो आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग यार होनी चाहिए। मार्केट में जब काम कर रहे हो, पैसे के बारे में बात कर रहे हो, कुछ लोग रोना रोते हैं हमारे पे डिग्री नहीं है, हमारे पास में लाइक हमारे पास में ये नहीं है वो नहीं है। भाई यहाँ पर पैसे से पैसे बनते हैं। प्लस यहाँ पर ध्यान देने की बात है, आपको बस इतना पता होना चाहिए कि रियल मार्केट में पैसा बनता कितना है। आप बन जाते हो पोपट कि भाई मैं हजार रुपए की प्रीमियम खरीदूंगा बैंक निफ्टी की, वो दो हजार की हो जाएगी और मैं चला करोड़पति बनने। अब करोड़पति तो छोड़ दो, आप वहां पे रोडपति बन जाते हो। ये डार्क रियलिटी है और ये कंडीशन जो ये हो रही है ना, आप देखोगे ये बहुत ही ज्यादा रिस्की हो जाती है अगर आप अपनी लाइक अपनी साइकोलॉजी को डेवलप नहीं कर सकते हो। मैं स्टार्टिंग से मार्केट गिर रही थी, मेरे पे फर्क नहीं पड़ा, मार्केट उठ रही है, मेरे पे फर्क नहीं पड़ा। भाई जब तुम पॉजिटिव हो और नेगेटिव हो, दोनों जगह पे न्यूट्रल बन जाते हो ना इमोशनली, देन डेफिनेटली ये प्रॉफिट्स आते हैं। अब यहां पर ये प्रॉफिट्स आ रहे हैं, मैं यहाँ पे डर के मारे अजी भागो जी भागो, सेवेंटी थाउजेंड नीचे ना गिर जाए, अरे बेटा तू गिर, मैं तुझे फिर पकड़ूंगा, समझ रहे हो, गेम ये है। और मैं बस बोला भी मैंने सर को, सर मैंने टू फिफ्टी लॉट किए थे, अगर अभी तक आप बैठे रहते ना शांत होकर, और मैं कह रहा हूं कि नीचे के लेवल्स मुझे पता है वहां तक जाएगा, मैं इसको बांध दूंगा, आपके पास फंड अवेलेबल है, कोई पैनिक कंडीशन नहीं है। बट उस समय की साइकोलॉजी और आज की साइकोलॉजी डिफरेंस है सर के अंदर ही, क्योंकि वो खुद गेम देख रहे हैं कि यार चल क्या रहा है, समझ रहे हो? गेम समझ में आना चाहिए। आप गेम खेलने उतरने जा रहे हो यार, मनी गेम खेलने की कोशिश कर रहे हो, फाइनेंशियल नॉलेज गेन करने की कोशिश कर रहे हो, एंड आप अपनी साइकोलॉजी को स्टेबल नहीं कर पा रहे हो, देन डेफिनेटली प्रॉब्लम आती आती है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं एसआईपी की बातें करते हैं, हमने एसआईपी में काम पैसे लगाए हुए हैं, म्यूचुअल फंड में पैसे लगाए हुए हैं, ठीक है, हमने एफडी की हुई है। भाई आप लोगों को ना मैं देखो बोलना चाहूंगा इसमें, मैं जानता हूं बहुत सारे लोग पढ़े लिखे हैं, मैं एग्री करता हूं, आप मुझसे बहुत पढ़े लिखे हो, मैं एग्री करता हूं, बट मेरे भाई आप कॉमन सेंस लगा सकते हो, आप कर क्या रहे हो, आप बेसिकली पैसे से काम कराने की कोशिश ही नहीं कर रहे हो। आप क्या कर रहे हो बेसिकली, आप पैसे के लिए काम कर रहे हो, जॉब कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है, जो भी काम कर रहे हो, पैसे हमारे लिए बेस्ट एम्प्लॉय काउंट होते हैं और पैसे से पैसे कमाना एक डिफरेंट ही स्किल सेट काउंट होता है, उसको अलग ही स्किल्स बोला जाता है, ये बात ध्यान रखो। ये एसआईपी का गेम क्या होता है, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान का, आपको पता ही है कि हर महीने आपको हजार रुपए, दस हजार रुपए पे करना है। ये लोग भी क्या करते हैं पता है, एसआईपी का मतलब है कि बहुत सारे लोग लाइक एक बॉक्स बनाया, मैं आपको समझा देता हूँ यार, ये चीजें बहुत बहुत बेसिक चीज है, बट हमारे इंडिया में ना नौकर बनना सिखाया जाता है, ठीक, पैसे कमाना नहीं सिखाया जाता। वहां पे कहा जाता है बेटा तू नौकर बन करे क्योंकि जिंदगी भर तक वहां पे कटता रहेगा। सिंपल सी बात है और ये ट्रू एंड डार्क रियलिटी है, ये बात ध्यान रखना, ये चीज दिमाग में बिठा लीजिए। सबसे पहली बात मैं एसआईपी का बता देता हूं आपको। एसआईपी का गेम क्या है, यहां पर एक बॉक्स बनाया गया, बॉक्स में मान लीजिए मैंने बोला भाई सब लोग क्या करो, एक एक लाख रुपए इकट्ठा करो, या जितने भी बनते हैं। मान लो ये कहता है मैं एक दूंगा, ये कहता है मैं दस दूंगा, ये कहता है मैं बीस दूंगा, ये कहता है मैं दो लाख दूंगा, मैं पांच लाख दूंगा, मैं दस लाख दूंगा, मैं छह लाख दूंगा। इन सबको जोड़कर पैसों को यहाँ पे डाला जाता है। मान लीजिए यहाँ पे हो गए वन सी आर, ठीक है। अब ये वन सी आर कहाँ जाता है, एसआईपी के थ्रू। एसआईपी के थ्रू पैसा जाता है म्यूचुअल फंड वालों के पास में नॉर्मली, ठीक, या फिर इनकी भी टीम होती है, ये लोग क्या करते हैं डिफरेंट डिफरेंट जगह पर ना आपका इन्वेस्टमेंट करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट जगह पर। कोई ईवी सेक्टर में करेगा, इलेक्ट्रिक व्हीकल हो गया, कोई केमिकल्स में करेगा, कोई लाइक किसी इंडस्ट्री में करेगा, कोई सीमेंट इंडस्ट्री में करेगा, ऐसे करके पैसा लगा दिया। अब कॉमन सी बात है, आप अपनी जेब से जितना पैसा डालोगे उस हिसाब से आपकी शेयरिंग जो है ना वो आपके पास भेज दी जाती है। बट एक बात ध्यान रखना है, एसआईपी में एक गेम होता है, यहाँ पर क्या है, पैसा आपका होता है बट यहाँ पे बहुत ज़्यादा हाई फीस ली जाती है, पहली चीज़ आपसे कमीशन ली जाती है, दूसरी चीज़ आपको कद्दू कुछ नहीं पता होता कि पैसा लग क्यों रहा है, तीसरी चीज़ नॉलेज नाम की चीज़ नहीं होती यहाँ पे। यहाँ पे गेम ऐसा है कि बस देते रहो, पैसा कमाओ, मजदूरी करो, कुछ करो, नौकरी करो, पूरा दिन बैंड बजवाओ, हमको पैसा दो, और आने वाले दस साल बीस साल के बाद में जो रिटर्न आएगा ना, देखो उस पर फीस भी लगेगी, उस पर टैक्स भी लगेगा, उस पर ये भी लगेगा, वो भी लगेगा, तो भाई बचा क्या कद्दू। सोचने वाली बात है। ये सारा कॉन्सेप्ट पता नहीं लोग क्यों नहीं समझना चाहते। दूसरी चीज, ये म्यूचुअल फंड वाले, भाई म्यूचुअल फंड से देखो मेरी कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं है, ठीक है, मैं तो इसे पसंद भी नहीं करता, सिंपल सी बात है, मुझे खास पसंद नहीं आया, ये पीछे का गेम ही नहीं समझ में आया मुझे। ये एक चीज सोचो, हम लोग अपना पैसा, मैंने मान लीजिए मैंने पैसा कमाया, ठीक है, मैंने अपना पैसा बैंक में रखा, बैंक में बहुत सारे चतुर लोग होंगे, वो कहते हैं मैं एफडी करा देता हूँ, चलो जी एफडी करा दो। बहुत सारे लोग होंगे अकाउंट में डाले रखते हैं, मेरी मैं एफडी वेफडी नहीं कराता, पड़ा है अकाउंट में पड़ा रहने दो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मेरे पास कैश में पैसा होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? कभी इमरजेंसी आ जाए, कुछ बात हो जाए, मैं एफडी एकदम तोड़ने बैठूंगा, मैं वो चीज़ें फालतू के चक्कर में नहीं पड़ना चाहता, मेरा कहना है मैं देख लूंगा। अब देखो यहाँ पे दोनों तरीके के लोग क्या है, बैंक में आपने पैसा रखा, अब यहाँ पे बड़े प्लेयर आ गए एफ I S, ठीक, लाइक फॉरेन इन्वेस्टर्स और डी I S, ये दोनों लोग असली किंग होते हैं मार्केट में, ठीक, जो लोग मार्केट को ऊपर नीचे मूवमेंट कराते हैं। लोग कहते हैं कौन कौन सी चीज मूव हो सकती है, भाई देखो स्टॉक से लेकर, ठीक, निफ्टी, बैंक निफ्टी, ठीक, और हर चीज लाइक कह सकते हो उसको मैनिपुलेट किया जाता है। कुछ चीजें होती हैं जैसे क्रूड ऑयल वगैरह, इनमें काफी मुश्किल होता है करना इन लोगों को भी मतलब, बट ये लोग क्या करते हैं, मार्केट को इनको हिला देते हैं, तो वहां पे भी मूवमेंट्स आती आती हैं। ध्यान रखना, ये लोग क्या करते हैं, ये लोग बैंक के पास जाते हैं, ठीक, बैंक के पास जाते हैं और यहाँ से बोलते हैं हमको पैसा चाहिए। इनके पास क्या होती है, कंपनी होती है, और आपको पता होगा कंपनी क्या होती है ना, कुछ ऐसा सीन होता है कंपनी डूब जाए तो कंपनी के मालिक को कोई फर्क नहीं पड़ता वगैरह वगैरह, बैकग्राउंड का गेम है, बाद में कभी बताऊंगा। यहाँ पर क्या है, बैंक से कहते हैं भाई हमको चाहिए सौ करोड़ रुपए, हम तुमको देंगे इतना परसेंट इंटरेस्ट। बैंक कहती है मालिक ओके कोई दिक्कत की बात नहीं है, मुझे तो सेवन परसेंट देना है साल भर में, मुझे तो साल भर में सेवन परसेंट देना है, मुझे क्या दिक्कत है, मुझे आप महीने के जो देना चाहते हो दे दो। अपना बैंक जोड़ लेता है दो परसेंट चार परसेंट जो भी होता है, बाकी इनको क्या पड़ा, इनको पड़ा मान लीजिए ग्यारह परसेंट या बारह परसेंट के हिसाब से ये लोग अब पैसा उठाते हैं। पैसा उठाकर कहाँ ले जाते हैं, ये पैसा उठाकर ले जाते हैं stock market में, ठीक। हमारा क्या पोपट बन गया, हम खुश हो रहे हैं हमने एफडी करा दी, हम क्या खुश हो रहे हैं हमने बैंक में पैसा रख लिया, ठीक। पैसा पैसे को कमाना जानता है, बट हम ये नहीं जानते कि पैसा पैसे को कमा सकता है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम की बात आ जाती है, और ये लोग ये जानते हैं क्योंकि इन्होंने क्या है, डिग्री ले रखी है यार इन चीजों के अंदर, इन्होंने फाइनेंशियल फील्ड पे मेहनत कर रखी है, अपना टाइम कंज्यूम कर रखा है। सोचने की बात है, एक बेचारा डॉक्टर है, वो हार्ट का डॉक्टर है, तो उसको हार्ट का काम करना ही तो आएगा ना। उसको आप कहोगे कि आंखें देखो तो वो तो फोड़ देगा आंखें उनकी। सोचने की बात है। आंखों वालों से बोलोगे भाई तुम हार्ट का कुछ करोगे, वो कहेगा ना जी दूर से नमस्ते। यही चीज यहाँ पे इंप्लीमेंट होती है। आम जनता को केवल और केवल नौकर बनने की सलाह दी जाती है कि बेटा तुम ये कर लो, मैं किसी डिग्री का नाम नहीं लूंगा यार, वरना वो डिग्री वाले लोग ना नीचे शुरू हो जाते हैं कि तुम ऐसा बोल रहे हो, वो पीछे की लाइक साइकोलॉजी समझना नहीं चाहते, बाबा बन जाते हैं, शुरू हो जाता है कि तुमने ऐसा बोल दिया। भाई मेरी किसी से कोई डिग्री में कोई प्रॉब्लम नहीं है, अपनी अपनी फाइनेंशियल कंडीशन के हिसाब से आप अपनी एजुकेशन करते हो, बट एजुकेशन में एक पार्ट और भी तो ऐड करो ना, उसको बोलते हैं फाइनेंशियल नॉलेज मेरे भाई। फाइनेंशियल लाइक अपना पर्सनल फाइनेंस कैसे मैनेज करना है, लोगों को वहां पे प्रॉब्लम है।
अच्छे खासे पढ़े लिखे आदमी, अच्छी खासी नौकरी, ठीक, अच्छी खासी डिग्री, बंदा इंग्लिश में बातें करता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बहुत अच्छा एजुकेटेड पर्सन, बट उसको फाइनेंशियली देखो तो वो पचास लाख का माइनस लेके बैठा हुआ है। कैसे, क्या पॉसिबिलिटी है, क्या हुआ ऐसा जो इंसान इतना अच्छा एकेडमिक में अच्छा है, बात करने में साइकोलॉजी उसकी स्टेबल है रियल लाइफ में, बट वो फाइनेंशियल फील्ड में जैसे ही उतरता है तो उसकी साइकोलॉजी भी बिगड़ जाती है, ठीक, उसके सोचने की क्षमता भी बिगड़ जाती है, वो लॉसेस पे लॉसेस कराता जाता है। एक्चुअल में आपने क्या कर रखा है, लॉसेस को और प्रॉफिट में डिफरेंस क्रिएट कर दिया। क्या कि लॉस लेंगे बड़े बड़े, प्रॉफिट लेंगे छोटे छोटे, भाई ये क्या चक्कर है, सोचने की बात है ना। जब आप बेसिकली रिस्क ले रहे हो, और रिस्क किस बात का है, जान थोड़ा ना देनी है यहाँ पे, रिस्क रखो रिस्क मैनेजमेंट के साथ। किसी के पास में भाई टेन लाख का फंड है तो दो लाख से ज्यादा का फंड यूज्ड नहीं होना चाहिए। मैं कहता हूं गांधी जी जाकर दिखाएं, और ये चीज मैं नहीं कहता हूं, बहुत सारे लोग कहना चालू भी कर रहे होंगे जिनको लग रहा होगा ना कि नहीं होता, चेक करके देख लेना। आप दस लाख मत लगाओ, आप दस हजार से ट्राई करो, धीमे धीमे ट्राई करो, कॉमन सी बात है, आप खुद देख लोगे कि मनी मैनेजमेंट का रूल कैसा होता है। ये हुई मनी मैनेजमेंट की बात। दूसरी चीज आ जाती है रिस्क मैनेजमेंट की बात। रिस्क मैनेजमेंट मैंने आपको पहले ही बोला कि एवरेजिंग strategy या फिर स्टॉप लॉस strategy, इन दोनों में से आप कुछ भी यूज कर सकते हो। अब बहुत सारे बाबा लोग कहेंगे आप एवरेजिंग करते हो, हाँ जी एवरेजिंग strategy करता हूं, उसके पीछे के पुख्ता लॉजिक है जो मैं बताता हूं और वो लॉजिक काम करते हैं। आप बता दो एक बार कि लॉजिक काम नहीं करते। भाई करेंसी में इकतालीस टाइम का लीवरेज है, करेंसी स्टेबल है, ठीक, ब्रोकर भी इस बात को जानता है, इसी कारण वो आपको इतना लीवरेज देता है, ठीक। ऐसा नहीं है कोई लाइक स्टॉक है अदानी ग्रुप का कि भाई ये सत्तर रुपए खुला, कल को नब्बे हो गया, परसों फिर से साठ हो गया, उससे अगले दिन एक सौ बीस हो गया और बंदा ही पागल हो गया कि हो क्या रहा है, कहां जा रहा है ये, ऐसी कोई चीज थोड़ा ही ना है। तो सेफ्टी फर्स्ट, इसलिए यहाँ पे एवरेजिंग की strategy यूज की जाती है। स्टॉप लॉस वहां यूज की जाती है जहां पर आपको एवरेजिंग करने में इतना ज्यादा फंड आपके पास बहुत ज्यादा चाहिए हो, इतना होता नहीं है आम जनता के पास। तो यहां पर निफ्टी बैंक निफ्टी में एवरेजिंग करने वाले की मैं कहता हूं खाल उतर जाती है। मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं जो एक एक दो दो करोड़ का नुकसान करा के बैठे हैं पांच साल, छह साल, सात साल, और उन लोगों से अगर मैं कुछ ना सीखा और आपको उन लोगों की गलतियां ना बताकर लाइक आपसे कह सकते हो एक तरह से धोखा किया कि भाई देखो ऐसे लोगों ने नुकसान यूं कराया है, और वो लोग इस बात को एग्री करते हैं कि यूं नुकसान हुआ, फिर भी अगर हम उन गलतियों को फॉलो करेंगे तो हमसे बड़ा पोपट कोई नहीं है, और हमारा नुकसान होना फिर हमारा जन्म से अधिकार है मेरे भाई। फिर तो गांधी जी जाने चाहिए, क्योंकि नब्बे परसेंट लोग गांधी जी गवाते हैं, टेन परसेंट कमाते हैं, यही तो पूरा का पूरा गेम है। नब्बे परसेंट गवाते क्यों है इसको पता कर लो, और टेन परसेंट कमाते क्यों है इसको पता कर लो। अब सब कुछ पता होने के बाद भी अगर आप उनको फॉलो नहीं कर रहे हो, रूल्स फॉलो नहीं कर रहे हो, तो भाई तुम्हारे से ना हो पाएगा, तुम रहने दो। मैं तो सिंपल सी बातें कहूंगा। मेरे पास कुछ क्लाइंट आते हैं, सर जी क्या हम कर पाएंगे? भाई तुमको शक है तो मैं क्या कद्दू बता पाऊंगा, सोचने की बात है।
भाई तुम पहले ही कह रहे हो क्या मैं कर पाऊंगा, नहीं हो पा, कर पाओगे, क्योंकि तुमको पहले ही अंदर से फीलिंग आ चुकी है, पहले ही लाखों के लॉसेस करा चुके हो, पहले ही आपकी साइकोलॉजी डगमगा चुकी है, आपको लगता है बच्ची हमसे ना हो पाएगा, ये हमारे बस की बात ना है। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम की बात है, क्योंकि साइकोलॉजी आपकी स्टेबल ही नहीं है। दोनों को आइडेंटिफाई करो, 90% गवाते क्यों है, 10% कमाते क्यों है। जब पता लग गया कि कौन क्या-क्या करता है, <laughs> मैं पहले भी बोल चुका हूं 90% और 10% इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई हुई थी। 90% लोग गवाते हैं, क्यों गवाते हैं? मनी मैनेजमेंट नहीं है, रिस्क मैनेजमेंट नहीं है, मन कर गया ट्रेड कर लेते हैं, ठीक है। कुछ तो ऐसे हैं ऑफिस में सिगरेट पीने के बहाने ऊपर छत पे जाते हैं, मुझे बताया उन्होंने कि छत पे सिगरेट पीने जाते हैं, वहीं पे ट्रेड डाल के आ जाते हैं। भाई ट्रेडिंग हो रही है, हलवा खा रहे हो बैठकर, ये सोचने की बात है। देख रहे हो साइकोलॉजी कितनी खराब है लोगों की। कुछ कलाकार ऐसे हैं, कहते हैं हम तो बाथरूम में बहाने से जाते हैं क्योंकि वहां ऑफिस में अलाउ नहीं है फोन चलाना, वहां पे अंदर जाते हैं, ट्रेड डाल के स्टॉप लॉस लगा के आ जाते हैं और शाम तक पैसा डबल। मैंने कहा यार कैसे लोग हैं, तभी तो 90% लोग पैसा गंवाते हैं। और ये लोग कौन होते हैं भाई, इनका सीन ऐसा है, इनका पहले ही पता है। अब इनकी बात करें, इनमें ऑप्शन बायर आते हैं, इनके अंदर बात करें तो वो इंसान आता है जो कि कम पैसे के साथ में एकदम करोड़पति बनने की सोचता है और मार्केट उसको दो थप्पड़ मारती है और कहती है बेटा लेवल पे रहो, और फिर क्या होता है, उसको रोडपति बनने में देर नहीं लगता। ये बंदा क्या है, ये मार्केट की पूरी तरीके से इज्जत करता है, उसको पता है कि किसी की जेब में से पैसा जा रहा है ना, तो वो किसी की जेब में आ रहा है। अब वो जेब मेरी हो, ये कैसे हो सकता है? उसके लिए ऑप्शन सेलिंग, जो चीजें अमीर लोग करते हैं। देखो फिर बाबा लोग नीचे आएंगे, कहते हैं कुछ लोग ऑप्शन बाइंग करके पैसा कमा रहे हैं। भाई उन पे strategy है, वो तुमको क्यों बताएंगे, सोचने की बात है। उन पे स्ट्रेटजीज है और उनके पास में ये सारी चीजें, ये risk management, money management, trading psychology, stability, ये सारी चीजें उन्होंने डेवलप की है टाइम के साथ में। और आप क्या चाहते हो कि विद इन अ मंथ और विद इन अ 2 मंथ आप कहते हो मुझे 30 मार्क का ट्रेडर बना दो, नॉट पॉसिबल ना, सोचने की बात है। और यहाँ पे जो 10% लोग हैं भाई, इनके पास टीम भी होती है, ये स्टेबिलिटी से काम करना जानते हैं, इनको पता है कि ट्रेड नेगेटिव जाती है तो इसका मतलब पैसा किसी की जेब में जा रहा है, तो अब वो पॉजिटिव आएगी तब पैसा मेरी जेब में वापस भी तो आएगा। ये बातें इनको पता होती है, इनको risk management, money management, trading psychology, like ये सारी चीजों की प्रैक्टिस हो जाती है। और मैं एक बात और बोलना चाहूंगा, बहुत सारे पोपट लोग ऐसे हैं, वो लोग कैसी बातें करते हैं, देखो बताता हूं। उनका कहना है कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, हर बंदा ट्रेडर बन रहा है, हर बंदा ट्रेडिंग कर रहा है। भाई यहां पर जीरो कंपटीशन है। आप, मैं कहता हूं दुनिया भर के हर बंदा ट्रेडिंग करना चालू करते हैं ना, ये एक पॉजिटिव चीज है, नेगेटिव नहीं है। ये बात ध्यान रखो। मार्केट में कोई चीज आप खरीद रहे हो तो कोई बेचने वाला होना चाहिए, तभी तो खरीद पा रहे हो ना। तो यहां पर ये चीज भूल जाओ कि कंपटीशन, मैं कहता हूं अपने घर के बाहर बोर्ड लगा दो कि सब ट्रेडिंग करो, इससे तो पॉजिटिव है, नेगेटिव क्या है इसके अंदर, सोचने की बात है। तो यहां पर जीरो कंपटीशन, मैं आपको एक ऐसी जगह बता रहा हूं जहां पे कंपटीशन नाम की जीरो है। कैसे हो सकता है सोचो, आपकी personal strategy, personal trading psychology, personal आपका वर्क करने का एक्सपीरियंस, आपका पर्सनल फंड, तो दिक्कत कहां पे आ जाएगी? जो दूसरा इंसान दूसरे घर पर बैठा है, दूसरा अपनी जगह पर बैठा है, उसकी साइकोलॉजी उसके साथ, तो हर एक इंडिविजुअल पर्सन शेयर मार्केट में different different trading strategies use भी करेगा तो भी कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, बिकॉज सारा गेम आ जाता है किस चीज पर? स्टेबिलिटी, माइंड की स्टेबिलिटी। लोग ऐसे हैं दस बजे सोकर उठते हैं, ग्यारह बजे सोकर उठते हैं और कहते हैं हमने बारह बजे ट्रेड डाली थी, पांच सौ रुपए कमा लिए। ओ भाई वो जुआ खेला था तुमने, तुम गलत जगह पे टक्कर मार रहे हो। ट्रेडिंग करने का मतलब ये नहीं कि सो के तो तुम ग्यारह बजे उठे और मार्केट से एक्सपेक्टेशन कर रहे हो कि भाई जी मार्केट हमको महीने के पचास हजार दे दे बस। अरे पचास हजार वाली वैल्यू तो बनाओ। ये चीज आ जाती है, ये दिमाग में बिठा लो। देखो मैं थोड़ी सी बातें ना थोड़ी टाइट बोलता हूँ, बट ये टाइट मैं खुद के लिए भी बोलता हूँ। अगर मैं कुछ गलती करता हूँ ना कि भाई तुमको ये काम करना था, चाहे वो रात के चार बज जाए, सुबह के पांच बज जाए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, काम करना है तो करना है। बट ये चीज जरूरी है, स्टेबिलिटी। अपने आप को ऑर्डर देना सीखो, वरना हर किसी से ऑर्डर लेने पड़ेंगे। इस बात को दिमाग में बिठा लीजिए। नहीं बिठाओगे कोई दिक्कत की बात नहीं है, मत बिठाओ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपकी लाइफ, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन। फिर भी किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है कि भाई कैसे, क्यों, कहां, कब, तो भाई आप खुद दिमाग चला सकते हो। पैसा बनना, लाइक पैसा होना चाहिए थोड़ा बहुत, इतना तो होना चाहिए इनिशियल अमाउंट, क्योंकि देखो आप कुछ एक्स्ट्रा लगाना चाहते हो। अभी आप जो काम कर रहे हो, मान लीजिए तीस हजार महीना कमा रहे हो, ठीक, आप कह रहे हो जी कुछ एक्स्ट्रा मिल जाए, भाई एक्स्ट्रा के लिए कुछ ना कुछ लगाना पड़ेगा, टाइम तो देना ही पड़ेगा ना। सोचने की बात है, सबसे कीमती चीज। तो ये दिमाग में बिठा लो कि ये चीजें रातों रात वाली तो नहीं है, बट हाँ इसमें प्रैक्टिस से पूरा गेम चेंज किया जा सकता है। ये वो जगह है जो ना तो कभी बंद होगी शेयर मार्केट, और ये बंद हो गई तो यार सब कुछ बंद हो जाएगा, ठीक है, फिर देश ही बर्बाद हो जाएगा, कॉमन सी बात है। तो आप उस फील्ड में एंटर करने जा रहे हो जिस फील्ड के अंदर पूरे के पूरे बड़े से बड़े लाइक कह सकते हो उद्योगपति, हमारे इंडिया के बड़े बड़े मोटी पार्टीज, सब लोग यहाँ पर लिस्टेड हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज यहाँ पर लिस्टेड हैं। आप देखोगे टाटा ग्रुप को देखो, दो सौ साल का उनका पूरा हिस्ट्री है यार। उन लोगों ने पूरी लाइक अपनी पुश्ते लगा दी इस काम के अंदर, तब जाकर टाटा ग्रुप क्रिएट कर पाया है वो। तो वो चीज जब यहाँ पर है, क्या ये जुआ हो सकता है? आपको काम करना नहीं आता। एक तो ये खेलना, एक लोग कहते हैं मुझे खेलना नहीं आ रहा है, अरे भाई ये जुआ थोड़ा ही ना है, सोचने की बात है, प्रोफेशनल जगह है। यहाँ पर अभी मैं आपको बोलूँ ना, मेरे पास में आईपीएस से लेकर लाइक कह सकते हो IPS officer, politicians, doctors, bank managers, ठीक है, लाइक अच्छे खासे पढ़े लिखे इंसान। ऐसा नहीं है कि सड़क पे चलता हुआ आदमी कहता है मुझे ट्रेडिंग सीखनी है जी, मैं भी जुआ खेलना चाहता हूं। ये पढ़े लिखे लोग जो हैं इस फील्ड में काम कर रहे हैं, ठीक। अब बात आ जाती है, ये लोग पीछे बैकग्राउंड में रहकर काम करते हैं, कोई दिखाता नहीं है। क्यों दिखाएगा कोई किसी को? पैसे कमाने का कोई रास्ता होगा, वो क्यों दिखाना चाहेगा किसी को? सोचने की बात आ जाती है। तो ये ये पीछे के गेम जो है ना, ये आम जनता को पता नहीं है और जनता को कोई बताता भी नहीं है। कॉलेजेस में डिग्री दी जाती है नौकर बनने के लिए, बेटा ये वाली नौकरी कर लो, उसके बाद में ये मिल जाएगा, उसके बाद में मिलेगा क्या? नौकरी करने का मतलब क्या है? नौकरी का मतलब है मनी, उसको पैसा ही तो चाहिए। उसको बोलो भाई तुझको एक लाख रुपए महीना मिलेंगे। मैंने देखा बेसिकली कल जब मैं अपने जिम गया, मैंने देखा अंदर, मैं बेसिकली एटीएम में गया, एटीएम में जाने पर क्या था, कुछ पैसे निकालने थे। मैंने कहा ठीक है, मैं अंदर गया, मैंने देखा अरे बाप रे ये क्या हो रखा है, पता है क्या, ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पर भाई ने एसी ऑन कर रखा है, अंदर बैठा है वो, वो चौकीदार जो होता है वहां पे, गार्ड जो होता है, अंदर बैठा है ट्वेंटी डिग्री, बाहर तपती धूप हो रही है, ठीक, अंदर ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस, बंदा मस्त अंदर मस्त बैठा हुआ है, अंदर बैठ के यूट्यूब पे वीडियो देख रहा है मस्त, ठीक है, अंदर बढ़िया गाने वाने चला रखे हैं भाई ने, अंदर बैठा है, बगल में पानी की बोतल रखी है ठंडी। मैं कहता हूँ कितनी अच्छी नौकरी है यार। <laughs> देख रहे हो, मैं अंदर घुसते ही मैंने कहा अरे बेबे क्या कर रखा है तूने यार, बीमार करेगा आदमी को। अंदर बाहर से बंदा लाइक गर्मी से आया एकदम एसी में इतना ज्यादा, ट्वेंटी डिग्री पे करके बैठा हुआ अंदर बंदा, आप देख रहे हो कंडीशन देखो उस बंदे की। तो सबसे ऐसे ऐसे लोग भी हैं। अब उसको फाइनेंशियल नॉलेज कद्दू होगी क्या, सोचो, और उसकी जिंदगी कभी आगे ग्रो करेगी भी नहीं। क्यों नहीं करेगी? क्योंकि उसको ग्रो करना ही नहीं है। जब तक सामने वाला इंसान अपने, मान लो मैं हूं, मैं अपनी लाइफ चेंज करना चाहता हूं, तो पहला एफर्ट मुझे ही करना पड़ेगा। मेरा पड़ोसी आके नहीं कहेगा भाई कभी ये चीज कर ले, नहीं करना खुद पड़ेगा। मेरा पूरा मोहल्ला जिस समय सो रहा होता है ना यार, मैं उस समय जाग रहा होता हूँ, ठीक है। ये चीज मेरे पड़ोसी भी फील करते हैं कि यार ये बंदा करता क्या है, ये तीन बजे सुबह चार बजे अपने छज्जे पे खड़ा दिखाई देता है, क्यों? कान में हेडफोन लगे हुए हैं, कुछ टाइम के लिए गाने सुनना हो गया, फ्रेश करना अपने आप को, वो चीज आ जाती है। तो जब सब सो रहे हों तब इतनी मेहनत करो, जब सब जाग रहे हों इतने वेले दिखाई दो कि उनको लगना चाहिए अरे ये कुछ करता भी है नहीं करता है। ये मेरी पर्सनल खुद की strategy है, ठीक है। तो मेरे भाई साइकोलॉजी डेवलप कर लो, नहीं करोगे अपने आप करनी पड़ जाएगी, मार्केट थप्पड़ मार के करा देगी, ये बात दिमाग में बिठा लेना। और रही बात ये अकाउंट की, तो भाई ये तो ग्रीन आने ही वाला है, इसको नेगेटिव रोका नहीं जा सकता। क्यों नहीं रोका जा सकता? सारा गेम है थिंकिंग का, सोचने के तरीके का, और तो यहाँ पे कुछ है ही नहीं, सारा गेम यहाँ पर है। और पैसे बिखरे पड़े हैं मेरे भाई यहाँ पर, ये बात ध्यान रखना। मैं ऐसे ऐसे लोगों को देख रहा हूँ अभी, ऐसे ऐसे लोगों को देख रहा हूँ जो दो दो हजार क्वांटिटीज के अंदर ट्रेड कर रहे हैं, और दो दो हजार क्वांटिटी में ना दिन का लाख रुपए या दो लाख रुपए उनके लिए हलवा है। जैसे सुबह सुबह पेस्ट करते हैं ना, टूथपेस्ट करते हैं, कुल्ला करके थूक देते हैं, वही चीज है इन लोगों के लिए। डेली लाख दो lakh profit loss profit loss आता है इन लोगों पे, देख रहे हो। अब इसमें इन इंसानों में, और भाई मैं भी अपनी बात करूं, मैं भी इतनी बड़ी क्वांटिटी पे नहीं गया हूं, मेरे में डिफरेंस पता है क्या है? डिफरेंस है साइकोलॉजी का। अब देखो रही बात पैसे की, कितने पैसे लगे? चालीस लाख रुपए। अकाउंट में वन सी आर भी होंगे तो भी ये चीज मैनेज कर लेते होंगे ये लोग। असली गेम है ट्रेडिंग साइकोलॉजी, थिंकिंग करने का, कि इन्होंने सोचा कि मुझे लाख रुपए दो लाख रुपए कमाने की तरफ जाना है, तभी तो यार यहाँ तक आए ना। अब आम आदमी बेचारा कमाता वो बीस हजार रुपए है, अब अगर वो एकदम से ऐसा सपना देखेगा तो, तो वो लुटेगा। बट जो बीस हजार कमा रहा है वो महीने के पांच सौ रुपए भी अगर शेयर मार्केट से निकालने की कोशिश कर रहा है ना, तो वो सही रास्ते पर है। वो सोचता हो मैं पांच हजार निकालूंगा, अपनी सैलरी का पच्चीस परसेंट निकालूंगा, भाई ना हो पाएगा, तुमसे ना हो पाएगा, ये चीज समझ लो, सबसे पहली जरूरी बात। और ये इंसान उन लोगों में से होते हैं जो लोग पहले फोकस करते हैं कि मनी काम कैसे करती है, ठीक है, मार्केट के अंदर मार्केट आपके दुश्मन नहीं है यार, वो आपकी दोस्त है। आपको उससे दोस्ती करनी नहीं आती, अब आपकी गलती है। सिंपल सी बात आ जाती है। आप कहते हो मार्केट नुकसान करा रही है, भाई वो नुकसान नहीं कराती, वो टेस्ट लेती है। स्टार्टिंग में सबको चढ़ावा चढ़ता है, इस बात को ध्यान रखो। और आप देखोगे धीमे धीमे, लाइक कोई इंसान एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल लगातार मेहनत कर रहा है ना, एक टाइम ऐसा आता है कि उसका एक ही साल इतनी कमाई करके देता है कि उसके साथ वाले जो लोग थे ना, जो वो जिंदगी भर में कमाएंगे, वो बंदा एक साल में छाप जाता है। ये दिमाग में बिठा लेना, ऐसा होता है, मार्केट है भाई ये। ये जब देती है ना तो छप्पर फाड़ के देती है। ये ट्रू रियलिटी है। बहुत सारे लोगों का एग्जाम्पल है आपके सामने, और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सामने आते ही नहीं है, बिकॉज ये चीज जरूरी है। ये लोग इंट्रोवर्टों के, जो इंट्रोवर्ट लोग होते हैं ना, उनके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। मैं खुद इंट्रोवर्ट हूं, मुझे ज्यादा लोगों से मिलना जुलना पसंद नहीं है, ठीक है। शक्ल मैं इसलिए नहीं दिखाता बिकॉज मेरा मानना है कि शक्ल से नहीं, मेरी अकल से काम होना चाहिए। सिंपल सी बात है। शक्ल तो सबके सब थर्टी प्लस होते हैं, अंकल आंटी बनने हैं, तो ये चीज आ जाती है। तो इसलिए मेरा शक्ल चमकाने में कोई रूल नहीं है। मेरा मानना है कि हमें अपने माइंड पे काम करना है, ठीक। और जो ये पैसा है ना, कि पैसा कितना किसकी जेब में होगा, ये बात ध्यान रखो, ये हमारे इस पे डिपेंड करता है। और हम जोड़ देते हैं इसको किससे, इमोशनल अटैचमेंट से, कि भाई लक्ष्मी जी आ नहीं रही हैं। अरे लक्ष्मी जी तब आती हैं, सिंपल सी बात है, लक्ष्मी जी से पहले तुमको सरस्वती जी के पास जाना पड़ता है, तब जाके आपको नॉलेज आती है, तब लक्ष्मी जी आपको मिल पाती है। क्या सोच रहे हो आप, आप गलत जगह जाकर टक्कर मारोगे तो गलत जगह जाकर आपको कुछ चीज मिलने वाली है। सिंपल सी बात है, आप चाहते कुछ हो, ठीक, जा कहीं और ही रहे हो, किसी और ही डायरेक्शन में जा रहे हो, नॉट पॉसिबल। लक्ष्मी जी भी क्या कहेगी, बेटा तेरे पास में बुद्धि तो है नहीं, ठीक है, मैं तेरे पास आ भी जाऊंगी तो तू क्या करेगा, तू हर रोज पार्टियां बनाएगा, ठीक है, हर रोज घूमने जाएगा, ठीक, मेरा दुरुपयोग करेगा। क्या सोचेगी लक्ष्मी जी भी तो यही कहेगी ना। अब जिसके पास में सरस्वती जी होगी, सिंपल सी बात है, वो आ चुकी हैं, वो बताएगी देखो ये जो चीज़ है ना, ये आपकी लाइफ डिफाइन करेगी, ये आपके बच्चे सरकारी स्कूल में जाएंगे या प्राइवेट में जाएंगे, आपको तबीयत खराब होने पर आप सरकारी हॉस्पिटल में जाओगे या सरकारी लाइक प्राइवेट हॉस्पिटल में जाओगे, आप ट्रिप करने लाइक अपने आसपास के शहर में जाओगे या दुबई या मलेशिया या सिंगापुर जाओगे। ये बेसिकली लक्ष्मी जी को पहले यहाँ पर देखना पड़ता है, ठीक है। इसलिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ मेरे भाई, यहाँ ध्यान दो, सिंपल सी बात है, यहाँ वाली चीज को भूल जाओ कुछ टाइम के लिए। ये चीज तब आती है जब ये चीज आपके पास है। तो स्टेबिलिटी, अपने माइंड में स्टेबिलिटी लाना बहुत ज्यादा जरूरी है। इस बात को दिमाग में बिठा लीजिए, नहीं करोगे तो चढ़ावा चढ़ना तय है। और मैं फिर बोलूंगा, पहले पहले मुझे बहुत दुख होता था, अजी यार इतने सारे लोग नुकसान कराते हैं, दस परसेंट कमाते हैं। एक तो मेरे पास आए भी थे, वो कहते हैं सोचो, मैंने कहा सोचवाओ जी। कहते हैं तुमने पैसा कमाया, मैंने कहा ठीक है कमाया, जिसने गवाया, मैंने कहा अच्छा, उसके बीवी बच्चे कितने रोते होंगे, कितना ज्यादा बद्दुआ देते होंगे कि हमारा पैसा कहाँ चला गया, किसके पास चला गया।
वो बोले तुम्हारे पास आया तो सोचो क्या वो पैसा तुम्हारे काम का होगा। मेरा दिमाग घूम गया, मैंने कहा अरे कैसी बातें कर रहा है यार, ये कैसी कैसी हरकतें कर रहा है। मैंने कहा एक मिनट, मैंने बोला उसको तुम मार्केट के अंदर काम करो, उसके बीवी बच्चों ने बोला होगा तो उनको झेलना भी तो पड़ेगा ना। इसको बोलते हैं बिजनेस। सिंपल सी बात है, करना है करो, नहीं करना है मत करो। करना आता होगा तो कर पाओगे, नहीं करना आता होगा तो भाई खाल उतरनी तय है। फिर चाहे बीबी रोए, बच्चे रोए, चाहे उनके भी बच्चे रोए, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये जो पैसा हम लोग कमाते हैं, ये पैसा जो आ रहा है ना, ये कहीं ना कहीं से देखो किसी का नुकसान होकर आ रहा है। मैं इस चीज को एग्री करता हूँ, ये नुकसान होकर ही तो आ रहा है ना कहीं ना कहीं से। अब मैं कहने लगूँ जो बंदे का नुकसान हो रहा है उसके बीबी बच्चे रो रहे होंगे, देखो ये पागलों वाली बातें हो जाती हैं। अपने माइंड को ओपन करो, अपने माइंड को ओपन करो कि हम क्या चीज कर रहे हैं। बिजनेस मींस किसी का प्रॉफिट, सो किसी का लॉस, सिंपल फंडामेंटल कॉन्सेप्ट। हमें बिजनेस की डेफिनेशन ही कुछ ऐसी बताई गई है। लोग इतने बड़े पोपट हैं, लाइक फिर बोलूंगा वो कोई डिग्री का नाम नहीं लेता, बट मैं एग्जाम्पल देता भी रहता हूं। लोग एमबीए करते हैं, एमबीए की जाती है किस लिए? मैं बिजनेस करना चाहता हूं। लोग एमबीए करके नौकर बनते हैं, जॉब करते हैं, और वहां पे जाके एमबीए वाले लाइक उनके लिए जॉब करते हैं, दसवीं पास, दसवीं पास भी नहीं होते मुश्किल से। क्या है ये, कैसा एजुकेशन सिस्टम है मेरे भाई? सिंपल सा गेम है ना। तो एमबीए करने का लॉजिक क्या होता है? मनी को कैसे मैनेज करना है, स्ट्रैटेजीज क्रिएट करना, पैसा कैसे बन सकता है। यहाँ पर लोग क्या करते हैं, नौकरी करने के लिए हमें नौकर बना लीजिए किसी भी तरीके से। और कमाल की बात इस देश के अंदर पता है क्या है, देखो फिर बुरा लगेगा, लग जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पर ना नौकर बनने की इतनी ज्यादा कह सकते हो एक्साइटमेंट है, हर बंदा नौकर बनना चाहता है। वो भेड़ चाल होती है ना कि मेरे पड़ोसी का लड़का भी नौकर, मेरा दोस्त भी नौकर, उसका भाई भी नौकर, उसका पापा भी नौकर, सब नौकर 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 नौकर। तो सबको नौकर बनने की ज्यादा जल्दी है। अब मालिक बनना, मालिक दिखते नहीं है आसपास कहीं पे, समझ रहे हो? मतलब मेरा देखो गलत मत समझना, मैं केवल साइकोलॉजिकली आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। कुछ लोग बाबा बन के नीचे चालू हो जाएं, प्लीज पहले समझो मैं कहना क्या चाह रहा हूं। मेरा कहना यह है कि हमारे एजुकेशन सिस्टम ने कुछ ऐसा सिस्टम डेवलप कर दिया है, जब सोचो सब जगह पे नौकर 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 है, ठीक। अब इनके बीच में एक नया बच्चा कोई पैदा होता है और उसको थोड़ा बड़ा होता है, वो देखता है यार ये भी नौकर, ये भी नौकर, ये भी नौकर, ये भी नौकर, अजी मुझे भी नौकर बना लो जी, सिंपल सी बात है। अब अगर ये बंदा थोड़ा सा डिफरेंट सोचेगा और कहेगा ना जी ना, मुझे तो मालिक बनना है, तो क्या लगता है कि ये आसपास के जो लोग हैं इसको मोटिवेट करेंगे या डीमोटिवेट करेंगे? अब भेड़ चाल जो होती है उसको ये बंदा ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। तो स्टार्टिंग में ये ध्यान रखना, सबसे ज्यादा स्टार्टिंग में अगर आप कोई चीज कंटिन्यू करोगे, मार्केट की बात कर रहा हूं, ऐसी कोई चीज कंटिन्यू करोगे जो आसपास के लोग नहीं कर रहे हैं, तो सबसे पहले जो आपको विरोध जिसको कहते हैं हिंदी में, लाइक वो जो मिलेगा ना, वो आपको आपकी फैमिली से मिलेगा।
ध्यान रखना, अगर आपने थोड़ा सा भी पॉजिटिव रिजल्ट दिखा दिया, देखो सबको गांधी जी चाहिए, ठीक है, गांधी जी आने चाहिए। फैमिली वाले क्या होता है, उनको टेंशन होती है, वो टेंशन वाला लाइक कह सकते हो विरोध होता है। दूसरा विरोध मिलेगा आपको आपकी सोसाइटी में, ठीक है, आपके दोस्त होंगे, वो कहेंगे भाई क्या कर रहा है भाई तू, है। और उस समय तक हो सकता है जब आप स्टार्टिंग करें, एक साल हो जाए, दो साल हो जाए, उस समय तक ये जो है ना ये वाले दोस्त ये अल्टो ले चुके होंगे <laughs> ये अल्टो ले चुके होंगे, सो आपको और जलाएंगे, देखो जी मेरी अल्टो, ठीक है, चलो जी। इनको नहीं पता कि एक कंडीशन ऐसी आ सकती है कि ये जो बंदा है ना बिजनेस करने वाला, ये ऐसी गाड़ी भी ले सकता है जो कि जिसका टायर उसकी चार अल्टो आ जाए उसके अंदर। ये सबसे जरूरी बात है। देखो बुरा मत मानना अल्टो वल्टो वाले, मैं केवल साइकोलॉजी समझाने की कोशिश कर रहा हूं मेरे भाई, इसमें कोई भी बुरा मानने की चीज नहीं है, ठीक है। मैं भी उसी कैटेगरी में हूं, मैं मना नहीं कर रहा हूं, बट ये चीज समझो कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। क्लियर हुआ ना? तो यहां पर सारा गेम किस चीज का आ जाता है निकल के, माइंडसेट का, ठीक। ट्रेडिंग में प्रॉफिट होगा लॉस होगा डिफाइन कौन करेगा, माइंडसेट प्लस आपकी स्ट्रेटजीज। स्ट्रेटजीज मींस केवल और केवल trading strategy नहीं आती, strategy मींस है कि आप किस समय बेसिकली सही एंटर करोगे, आप अपने आप को पहचान पाते हो नहीं पहचान पाते हो कि मैं स्विंग ट्रेडर हूं, मैं इंट्राडे ट्रेडर हूं। अब देखो मैं एक एग्जांपल और देता हूं, एग्जांपल दे देता हूं, I think example से ज्यादा इजीली सब समझ जाते हैं। मैं एक एग्जांपल और देता हूं, मान लीजिए एक छोटा सा काम है, आपको क्या करना है, आपको अपनी फैमिली, अपनी मम्मी को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना है, ठीक है, और आपको पता है कि यहाँ पे ट्रैफिक बहुत है वगैरह वगैरह। आप ट्रक लेकर जाना चाहोगे या एक छोटी सी बाइक लेके जाना चाहोगे? सिंपल सी बात है, यहाँ पे 99% लोग कहेंगे मैं बाइक लेके जाना चाहूंगा, इसको ही तो कॉमन सेंस बोलते हैं। अब दूसरी चीज आ जाती है, आपके पास में बहुत सारा सामान है, लाइक कह सकते हो पूरा पूरा घर ही खाली कर रखा है, आपको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करना है, वहां आप ट्रक लेके जाओगे या बाइक पे एक एक सामान पहुंचाओगे? ट्रक लेके जाओगे। तो जो चीज के लिए लाइक जो चीज बनी है ना, लाइक जो जिसकी रिक्वायरमेंट है प्रॉपर टाइमिंग के साथ, वो करना बहुत ज्यादा जरूरी है। आप ट्रक से बाइक वाला काम नहीं कर सकते और बाइक से ट्रक वाला काम नहीं कर सकते। इसी तरीके से अगर आपके पास मान लीजिए पूरा दिन टाइम नहीं है, आप जॉब करते हो, उस कंडीशन में पोपट लोग ऐसे होते हैं वो इंट्राडे पे उतर जाते हैं, ठीक। आप बेसिकली स्विंग ट्रेड करना चाहिए आपको बेसिकली, ठीक, आप करते हो इंट्राडे, पहली गलती तो वही कॉन्सेप्ट हो गया, समझने के ऊपर गेम है। दूसरी चीज आ जाती है, जो लोग जिनके पास समय है, लाइक मान लीजिए वो अपनी कंपनी के बॉस हैं, अच्छी खासी पोस्ट पे बैठे हैं, they know कि मुझे कुछ ही चीजें करनी होती है, बहुत सारी पोस्ट ऐसी होती है जिसमें खाली बैठना होता है, मुझे पता है, ठीक है, उस कंडीशन में उनके पास टाइम है, ठीक, लैपटॉप उनके सामने खुला रहता है और उनको ऑफिस में बैठना ही बैठना है, उस कंडीशन में वो लोग इंट्राडे ट्राई कर सकते हैं, ठीक। और वो लोग अगर बन जाए पोपट और वो कहें ना जी मैं इंट्राडे नहीं करूंगा तो क्या होगा? सोचने की बात है यार, ये सारा का सारा गेम है थिंकिंग का कि आपके लिए क्या फिट है। आप किसी डॉक्टर के पास जाते हो, मान लो मैं किसी डॉक्टर के पास गया, मान लो उसने पहले वाले डॉक्टर ने पहले किसी पेशेंट को एक दवाई दी होगी, क्या सबको वही दवाई बांट देगा वो? सोचने की बात है ना, आपकी बीमारी कैसी है उसके हिसाब से आपको दवाई मिलनी चाहिए। वही चीज यहां पर आ जाती है। मेरी trading psychology है कि मैं इंट्राडे अच्छा कर सकता हूं, स्विंग अच्छा कर सकता हूं, ऑप्शन सेलिंग कर सकता हूं, मुझे पता तो हो।
बीमारी तो पता हो ना कि मैं गलती कहां कर रहा हूं, तभी तो कोई आपको एडवाइस देगा कि बेटा तेरे लिए ये सही है, तो गलत जगह पे टक्कर मार रहा है। सोचने की बात है, यही सारी प्रॉब्लम की जड़ है। आम आदमी जिसको बेचारे को ट्रेडिंग का टी नहीं आता, वो सीधा मैदान में उतरता है निफ्टी बैंक निफ्टी में। और भाई बैंक निफ्टी निफ्टी में काम करने के लिए एक्सपीरियंस चाहिए होता है। पता करो, लोग पांच पांच दस दस साल के एक्सपीरियंस लेने के बाद में जाके पैसा कमा पाते हैं। आप क्या सोच रहे हो पहले दिन गधे पे सवार होकर कि मैं सारा का सारा पैसा ही लूट लूं मार्केट से और एकदम पूरा का पूरा करोड़पति बन जाऊं? तो करोड़पति तो भूल जाओ, जो है ना उसके भी माइनस में चले जाओगे। ये ट्रू एंड डार्क रियलिटी है। मैं फिर बोलूंगा, बहुत सारे लोग कहते हैं ऑप्शन बाइंग करो, ये करो, भाई देखो तुम कहते होंगे हमें फर्क नहीं पड़ता। और मैं फिर बोलूंगा, मैं यहां पर आपको यहाँ पे कोई अच्छी अच्छी बातें, सर जी बहुत अच्छे हो आप, बहुत अच्छा काम करे, फालतू की चीजें करने के लिए नहीं आया। मेरा मेन फोकस है आपको रियलिटी पता लग जाए, जिसको अच्छी लगे लगे, नहीं लगे चैनल अनसब्सक्राइब करो, आगे जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैं यहाँ व्यूज के लिए काम ही नहीं कर रहा हूँ। बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं मैं थर्टी मिनट फोर्टी मिनट की वीडियो बनाता हूँ। भाई इसको बोलते हैं Psychology डेवलपमेंट, एजुकेशनल कंटेंट है ये। यहाँ पे कोई मुन्नी बदनाम थोड़ा ना हो रही है कि यहाँ पे मुजरा चल रहा है, आप देखने आए दस मिनट और तालियां बजाई और चले गए। यहाँ पर एजुकेशनल कंटेंट, एजुकेशनल कंटेंट घंटों का होता है। मैंने भी काफी सारे ऐसे यूट्यूबर्स हैं जिनकी लाइक कह सकते हो तीन तीन घंटे के सेशंस अटेंड किए हैं, साढ़े तीन घंटे के सेशन, रात के एक बज जाते थे उस बंदे को। फोरेक्स है, इंटरनेशनल दुबई के हैं बंदे, तो एक एक बजे तक के मैं बैठ के यहाँ पे यार सेशन देखता हूँ। मैं भी तो सीखा हूं ना, पैदा होते कौन सा सीख के आता है भाई, कौन ऐसा कद्दू में तीर मान के लाता है कि स्टार्टिंग में ही सबके सब तीस मार्खा बन के आते हैं। धीमे धीमे काम करते हैं और एक चीज को बार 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 करते हैं तो उसमें अच्छे बन जाते हैं। बस ये है फंडामेंटल कॉन्सेप्ट प्रॉफिटेबल रहने का। मैं आपसे यहाँ पे बातें कर रहा हूं, पीछे ट्रेड चल रही है, मुझे कोई पैनिक कंडीशन नहीं है, समझ रहे हो, कोई कद्दू पैनिक कंडीशन नहीं है। मुझे पता है मैंने क्या कर रखा है, आराम से टेंशन फ्री होकर काम करना है। भाई बीपी बढ़ाया, बीपी की दवाइयां बढ़ाई, डॉक्टर का खर्चा बढ़ाया, उससे अच्छा क्या है, शांत होकर कम क्वांटिटी में काम करो, रेगुलर प्रॉफिट गेन करने की कोशिश करो, टेंशन फ्री होकर काम करना जरूरी है, अदरवाइज क्या होने वाला है आप खुद समझ सकते हो। ये है सारा का सारा गेम। अभी भी किसी को लगता हो कि भाई मैं तो कुछ अलग ही तीस मार का काम करना चाहता हूं, भाई तुम कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। हो सकता है भगवान ने आपको कुछ एक्स्ट्रा लाइक एकदम ज्ञान दे दिया हो, ठीक है, ये चीज दिमाग में बिठा लेना। और भाई मेरे पास में अभी की बात करूँ ना, मेरे पास में ऐसे ऐसे क्लाइंट भी हैं जो पाँच पाँच सात सात करोड़ में काम कर रहे हैं, ठीक है, और कुछ बेचारे ऐसे क्लाइंट भी हैं लाइक कह सकते हो जो बीस हजार पचास हजार से काम कर रहे हैं। अब इन दोनों की साइकोलॉजी तो डिफरेंस होगी होगी, कॉमन सी बात है। तो मैं दोनों को देखता हूं तो दोनों में पता लगता है कि मैच क्या कर रहा है और अलग अलग क्या है, उधर की साइकोलॉजी क्या है और इधर की साइकोलॉजी क्या है। ये चीज दिमाग में बिठा लीजिए। वो इंसान हमेशा कोशिश करता है पहले मैं देखूं काम हो कैसे रहा है, ये इंसान हमेशा कोशिश करता है पहले काम करते हैं, टेस्ट करते हैं, ये टेस्टिंग पे ध्यान देता है और वो बंदा क्या करता है वो बैक टेस्टिंग पे ध्यान देता है। ये डिफरेंस बहुत बड़ा आता है इनके आगे बीच में, ये ध्यान रखना। सो ये है काम करने का एक छोटा सा कह सकते हो साइकोलॉजिकल टॉपिक था।
एंड मैं फिर बोलूंगा ये जो क्लाइंट है इनसे परमिशन ली गई है, कोई भी नीचे बाबा मत बनना कि क्लाइंट का अकाउंट दिखाया या क्लाइंट की परमिशन के साथ ही दिखाया गया है, ठीक है। ये केवल एक मोटिवेशनल वीडियो थी ताकि क्लाइंट को ये क्लियर हो, आप लोगों को क्लियर हो कि एक चीज में काम करने से क्या प्रॉफिट होता है, सेफ्टी कितनी रहती है और प्रॉब्लम कहां पे आती है। देखो अभी तक यहां तक की बातें क्लियर हो गई होंगी, I wish. इसी के साथ में मैं एक चीज और बोलना चाहूंगा, नॉर्मली ये डिस्कॉर्ड सर्वर है, डिस्कॉर्ड सर्वर के लिंक मैंने नीचे डाली हुई है, ठीक है। ये ऐसे लिखा आता है Explosive Trades, आप क्या कर सकते हो इसमें ज्वाइन हो सकते हो। यहाँ पर क्या होता है, संडे के टाइम पर, नॉर्मली संडे के टाइम पर आपको अपडेट दिया जाता है। पहले जब क्लास होती है तो साइकोलॉजी अगर आपको अपनी डेवलप करनी है, देखो साइकोलॉजी में लगता है समय, यहाँ पर कंज्यूम होता है टाइम। मेरी खुद जो साइकोलॉजिकल क्लासेस यहाँ पे होती है, जो पब्लिक लाइव क्लास होती है, यहाँ पे आपको दिखाई देगी। इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट में आपको दिख जाता है कि इस संडे है नहीं है। नॉर्मली संडे में होती है रात के नाइन थर्टी और ये कभी कभी जाती है रात के बारह बजे तक, क्योंकि वहां पर खुलकर बातें की जा सकती है। तो अगर आप चाहो अपनी साइकोलॉजी को डेवलप करना, क्योंकि यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा ज़्यादा बड़ी वीडियो डालना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा उसमें एडिटिंग करनी पड़ती है, टाइम कंज्यूम होता है। तो मेरा मानना यह है कि यहाँ पर वो चीज़ की जाए जहाँ पर कोई ऐसी एडिटिंग की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो जेन्युइन क्लाइंट है ना, जो सच में जो फोकस कर रहे हैं अपने ऊपर कि मुझे ग्रो करना है, वो यहाँ पर आया हुआ है। तो इसकी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, पिन कमेंट में भी डाल रहा हूँ। इसका नाम है explosive trade like community. Discord server के लिंक मैं नीचे डाल दूंगा। प्लस किसी के माइंड में किसी तरीके का कोई क्वेश्चन है तो वो क्या कर सकता है, लाइक ये नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero, second number है eight zero seven seven five two one zero four three. इनमें से किसी भी नंबर पे आप हाई करके मैसेज कर दो, मेरी टीम आपको रिप्लाई कर देगी जो भी आपका इशू होगा। प्लस संडे लाइव क्लास अगर आप अटेंड करना चाह रहे हो, लाइक साइकोलॉजिकल टॉपिक होता है, कॉमन सी बात है, क्योंकि मेन चीज मुझे दिखाई दी क्या भाई, देखो मैं तो खुल्लम खुल्ला बोल रहा हूँ, एटी परसेंट साइकोलॉजी है और ट्वेंटी परसेंट कह सकते हो स्ट्रैटेजीज पार्ट है। ये बात दिमाग में बिठा लेना, और कुछ नहीं है। यहाँ पे मार्केट के अंदर काम करने का फंडामेंटल कॉन्सेप्ट यही है और यही मुझे समझ में आया, इससे ज्यादा मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है। मेरी strategy जो है वो तब काम करती है जब आपकी साइकोलॉजी भी उस लेवल की होती है, ये बात आ जाती है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। संडे में क्लास होती है, नाइन थर्टी के आसपास क्लास होती है, पीएम पर रात को सब फ्री हो जाते हैं, खाना वाना खाओ टेंशन फ्री होके, और तब बैठ कर आराम से बातें करो ताकि आपको कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो। खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है ना, मैं इस चीज़ में बहुत बिलीव करता हूँ। सो यही कारण है कि लाइव क्लास करने का काम किया जाता है ताकि सोचने की क्षमता जो है वो चेंज की जा सके। Then link नीचे डाली हुई है। दूसरी चीज आ जाती है कि आप में से काफी सारे लोग ऐसे हैं जो लोग शेयर मार्केट में नए हैं। अगर आप नए हो और आप चाहते हो कि बेस्ट demat अकाउंट्स ओपन करना, तो नीचे मैंने लिंक दी है तीन demat अकाउंट्स की, उनमें से आप किसी के साथ भी, लाइक ZERODHA हो सकता है वो, Alice Blue हो सकता है वो, और UPSTOX हो सकता है। इन तीनों के साथ मैं काम करता हूं। आप नीचे जाकर ये लिंक दी है, इनमें अकाउंट अगर ओपन करते हो तो इन नंबर पे आप अपडेट कर देना। अपडेट करने के बाद में आपको बेसिकली ग्रुप के अंदर लाइक कह सकते हो ग्रुप में ऐड कर लिया जाता है, जिसके अंदर आपको ट्रेड आइडिया शेयर किए जाते हैं। Trade idea means like a premium trade idea group जो होता है, इसमें ट्रेंड क्या होता है, कहाँ पे क्या एंटर कर सकते हो, वो चीज़ें यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश की जाती है। ठीक है, सो आप चाहो तो ऐसे करके काम कर सकते हो। नीचे लिंक दी है, उनमें अकाउंट ओपन करके ये दिए गए नंबर के ऊपर आपको मैसेज करना है और मैसेज करने के बाद में बता देना कि आप मेरे साथ में कनेक्ट हो चुके हो एंड आपको कंटिन्यू ट्रेंड क्या होता है, ट्रेंड का बताना, ट्रेड क्या होती है वो भी शेयर की जाती है। पहले एजुकेशनल पर्पस से, बाद में आप उसको चाहो तो पांच लॉट दस लॉट से ट्राई करके देख सकते हो जब आपको लगे कि यार चीजें काम कर रही हैं। ठीक है, पहले टेस्ट करो कि काम कर रही नहीं कर रही है। बताया ना, पहले लोग बैक टेस्ट करते हैं, ठीक है, कि भाई प्रॉफिट आ रहा है नहीं आ रहा है, गांधी जी आएंगे कितने जाएंगे कितने। लोग गलती क्या करते हैं, मैदान में कूद जाते हैं पहले ही दिन। ये सबसे बड़ी गलती है। ट्रेडिंग में कम से कम मान के चलो एक से दो महीना देना ही पड़ेगा। कोई सोचता हो मैं रातों रात कद्दू में तीर मारकर एकदम तीस मार्खा बन जाऊंगा, भाई नहीं होता। ये दिमाग में बिठा लीजिए, ये बात पहले ही दिमाग में बिठा लीजिए। कोई सोचता हो ना मैं पांच दिन में एक्सपर्ट बन जाऊंगा, भाई तुम गलत जगह आ गए हो। ये वीडियो भी तुमने इतनी लंबी देख ली, टाइम पास हो गया तुम्हारा। दिमाग में बिठा लो ट्रेडिंग में कम से कम, क्योंकि देखो एक चीज बताता हूं, बहुत सारे कलाकार ऐसे होंगे जिनको बहुत ज्यादा अजीब लगता होगा, भाई stock market को अगर आप समझना चाहते हो तो कम से कम मान के चलो, मरे से मरा टाइम बता रहा हूं मैं, छह महीने से आठ महीना, इतना समय लगना ही लगना है। अगर आप सारे सेगमेंट में प्राइस एक्शन लाइक सब कुछ समझना चाहते हो क्या क्या होता है, देन उसके बाद में जो आपको पसंद आए उसको आप टेस्ट करो और उस पर टिके रहो, एक जगह पे टिक के काम करते रहो। छह से आठ महीना मान के चलो। कोई कहे कि करेंसी मार्केट कितना, भाई इसमें कम से कम मान के चलो पंद्रह दिन से लेकर दो महीने का टाइम फ्रेम लगना ही लगना है। ये बात दिमाग में बिठा लीजिए। सारी चीजें पता करने में कि होता क्या क्या है, क्या क्या चीजें हैं, छोटी से छोटी पिन पॉइंट चीजें पता होनी चाहिए, तभी तो काम करोगे ना। अदरवाइज जैसे अभी कंडीशन बदली थी, लाइक तीन दिन पहले हुआ, उस कंडीशन में बहुत सारे लोग पैनिक में आ जाते, तो पैनिक में आकर तो कुछ होता भी नहीं है। सारा गेम साइकोलॉजी का आ जाता है और साइकोलॉजी तब डेवलप होती है जब आप सारी की चीजें मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट वगैरह को फॉलो करते हो। तो करेंसी मार्केट जो है उसमें मान के चलो टू मंथ लग जाते हैं, एक से दो महीने लग जाते हैं आपको ढंग से काम करने में, पता रहे आपको कर क्या रहा हूं मैं। पूरा शेयर मार्केट को छह से आठ महीने लगते हैं। सोच लो आपकी मर्जी आती है, आप पूरी की पूरी एक बीटेक कंप्लीट करते हो, चार साल बैंड बजवाते हो, बारह हजार महीना कमा पाते हो, और वो भी दूसरे के रहमो करम पे कि बॉस अच्छा मिल गया तो तुमको इंक्रीजमेंट मिल जाएगी, नहीं मिला तो लगे रहो बारह हजार पे। क्या क्या करके तुम नए हो, अभी तुम पोपट हो, तुमको कुछ ज्यादा चीजें आती नहीं है। कहते हैं यार, मुझे हुआ खुद, मैंने कहा कितनी सैलरी मिलने वाली है, बारह हजार। मैंने कहा यार बारह हजार तो कॉफी डे में उड़ा दूंगा मैं, ये बारह हजार से करेंगे तो करेंगे क्या भाई, सिंपल सी बात है, इससे होगा क्या। लोग ऐसे हैं दस दस हजार की बैठकर खाना पीना खा जाते हैं फैमिली के साथ में। मैं तो एक ढाबे पे भी नहीं जा पाऊंगा पांच सौ रुपये खर्च करने के लिए बारह हजार कमाने पर, चार साल मेहनत करने के बाद में। मैं कहता हूँ चार साल कोई शेयर मार्केट में मेहनत कर ले मेरे भाई, ये बेसिकली पूछो मत, गेम चेंज हो जाता है। सो आई विश कि समझ रहे होंगे गेम चेंज क्यों हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर पूरा का पूरा गेम किस चीज़ का है, सोचने की क्षमता का, आपका माइंडसेट। जो आप सोच सकते हो केवल वही आप कर सकते हो, जो आप सोच ही नहीं सकते हो वो तो कोई कर भी नहीं सकता है। सौमन सी बात आती है, आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो इसी के साथ में आज की वीडियो बंद करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर। आप इजीली कंटिन्यू करना चाहे कंटिन्यू कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे कनेक्ट होते हैं देन आपको यहाँ पे डिटेल शेयर कर दी जाती है, आप डिटेल कंटिन्यू करेंगे और कंटिन्यू करने के बाद में आपको कॉन्टैक्ट कर दिया जाएगा। जो भी आपके क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस को आप इस फॉर्म के अंदर डाल सकते हो, जो भी आपको लाइक चीज़ें कंटिन्यू करनी है, ठीक है। यहाँ पे आप क्लिक करके जैसे ही आप डिस्कॉर्ड पे ज्वाइन होते हो तो यहाँ पर आपको लिंक दे दी जाती है, आप यहाँ से सीधा कंटिन्यू कर सकते हो। जैसे ही मैं फ्री होता हूँ देन यहाँ पे कॉन्टैक्ट किया जाता है, ठीक है। इसी के साथ मैं आज की वीडियो बंद करते हैं दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर। आई विश कि गांधी जी आते क्यों हैं जाते क्यों हैं, थोड़ा बहुत पिक्चर क्लियर हुआ होगा। एंड वेट करो आराम से, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये अभी यूएसडी एनआर अप साइड पे कंटिन्यू ही रहना चाहिए कुछ समय के लिए, ठीक है। इसी के साथ वीडियो बंद करते हैं।